हम चर्चा कर लेते हैं अपने खास विशेपर और आज हम जानते हैं शशी जी से कि कैसे हम नवरात्र में अराधना करें यानि कैसे करें नवरात्र का सदुपियोग दर्शकों आजकल मा भगवती के उपासना में सभी लोग लीन है नवरात्र के दिन बहुत ही उर्जा से पूर्ण होते हैं यानि इस दिन उर्जावान होने का उद्देश होता है देवी के इन दिनों में शुबकार किये जाते हैं बहुत चार्ज होता है ये नौ दिन, ये समय स्वयम को शक्ति से जोड़ने का दिन है, यानि शक्ति में होना है, इन दिनों ऐसा कोई कार नहीं करना चाहिए, जिससे शक्ति का छह हो, रास हो जाए, लास हो, दर्शकों, आज नौरात्री के इन पावन दिनों में, इनको कैसे और सदुपियोग कर सकते हैं, क्या-क्या कुछ उपाय हैं, जिसको करने से कुछ लाव हो सकता है, आज इस विशे पे हम लोग चर्चा करेंगे, माभगवती की करपा आपको प्राप्त हो, इसे उद्देश के साथ हम को चाज आज आपको उपाय बताएंगे, जीवन में कई प्रकार के जो तनाओं है, संकट है, अशांती व्याप्त है, इन सब से देवी करपा से मुक्ति पाई जा सकती है, आज जो उपाय बताते हैं, इसमें है कि अगर आपके घर में पारवारिक क्लेश है, तो उसका एक उपाय है, इसको आप लोग करिए, नवरात्र की अस्टमी को या नौमी को, जब भी आपके हवन होता हो, किसी के अस्टमी होता है, किसे दिन नौमी होता है, उसमें जो हवन होता है, उसमें आपको एक मंतर पढ़ना है, और इसकी 108 आहूतियां देनी चाहिए, यदि घर में नहीं होता है, तो कहीं मंदिर में अगर हवन होता है, तो तो वो जो मंत्र है इसको आप लोग नोट कर रही हैं, स्क्रीन में डिस्प्लेव और आप इसकी फोटो ले सकते हैं, वो है सब नर करही परस पर प्रीती, चलही स्वधर्म, निरत शुत नीती, इसका जाब करिए, इसका हवन करिए, ऐसा करने से घर में जो अशान्ती है, वो शान्ती में परिवर्ति शुजाती है, और अगर हवन नहीं कर पा रहे हैं, यह हवन कर भी लिया है, तो भी कोशिश करिए कि अभी से, कि आप प्रतिदिन 21 बार कर सकते हैं, 27 बार कर सकते हैं, इसका जाब करिए, मा भगवती की क्रपा से, आपके घर में जो भी कलय है, यह स तो धनलाब के लिए नौरात्री में अस्टमी और नौमी तिथी को आप इस नान द्यान करके, आप उत्तर दिशा की और मूँ करके बैठ जाए, और एक इस फटिक के श्रीयंत ले आए, और अगर आपके घर में पहले से हैं, तो वो ही ले लीजे, तो श्रीयंत लाकर उत्त सकती हैं, पर दिशा के और मूँ करके आप कुछ चावण लीजिए और उनको लाल रंग से उनको रंग लिजिए, और उसको थोड़े से चावण रखकर उसके उपर श्रीयंत रख दीजिए और उसके आगे दीपक जलाईए, तेल के नौ दीपक जला लीजिए, और और इसके बाद ये श्रीयंत अपने पूजा इस्थान में रख दीजिए और नियमित रूप से आप पूजा करते रहिए धीरे दीरे आप देखेंगे कि आर्थिक रूप से जो फसावट थी जो दिक्कते चल नहीं थी वो भी अब दूर होने लगी और ऐसा करने से और श्रीय कराने के बाद उनको अच्छे से साफ कपड़े से पोंच कर उसके बाद उसमें इत्र जरूर लगाईए कोई पर्फ्यूम जरूर लगाईए सुगंद आनी चाहिए श्रीयन से और ऐसा आप नियमित करिए धीरे धीरे जो भी दरिदरता है उसका नाश हो जाता है भगवती क करपा प्राप्त होती है इसके लावा जो अगला एक उपाय है कि अगर आपकी कोई मनों कामना है और वो पूरी नहीं हो रही है तो उसके लिए आप अस्टमी के दिन आप शिव मंदिर जाईए और जाकर सुबह जल्दी जा सकते हैं और परिसर में साफ सफाई करिए मंदिर में जहां पर शिवलिंग है अरगा है वहां पर साफ सफाई करिए महादेव का श्रंगार करिए बहुत मन के साथ भाव के साथ इसके बाद शिवलिंग में जला विशे करिए दूड डालिए दही डालिए घी से विशे करिए शहत से करिए और साफ करके इत्र लगा कर बेलप को उसी दिन रात में जट तो फिरो अब मंदिर जाईए अगर मंदिर नहीं जुबारा जा रहे हैं तो आप घर पर ही एक छोटा सा हवन जरूर करिए ओम नमश शिवाय का हवन करिए घी से हवन करिए आप एक सो आठ आउतियां देतीजे आप देखेंगे कि आपको बहुत लाब होगा इसके बाद जब आप यह हवन कर लेंगे से तो चालिस दिन तक गुरुद्राक्ष की माला ले लिजे या इस्वटिक की माला ले लिजे ओम नमश शिवाय का घर में जाब करते रहे हैं पांच माल में होता है कि विवायोग कन्या है वर है लेकिन अच्छे रिष्टे नहीं आ रहे हैं विवा हो नहीं पा रहा है लाग कोशिशों के बाद भी विवा के लिए लड़के लड़कियों का चैन नहीं हो पा रहा है तो इसके लिए भी एक उपाय है नवरात में करिए और भगव कपड़ा हो और कपड़ा बहुत fine quality का होना चाहिए या ऐसे समझिये बाशा में कि बहुत party wear कपड़े होने चाहिए देवी को जो भी दान देने है बहुत cotton या भीकुल rough नहीं होना चाहिए बहुत अच्छा कपड़ा दान करें या कपड़े सिल्वा के देए इसके साथ ही आती है आप ले लीजे और उसको मंदिर में दान करिए और आप देखेंगे कि माँ भगवती के क्रपा से रिष्टा भी अच्छा आता है और विवा का कारकरम भी आगे बढ़ जाता है वहीं लड़कों के लिए विवा के लिए नहीं हो पा रहा है तो उसमें क्या करना है कि मा दुर्गा को चमकीले रंग के सिल्वर रंग के कप्ले लेने हैं लड़कियों में पीले हैं इनमें सिल्वर डाइमंड के कलर के और शंगार का पूरा समान साथ ही एक परफ्यूम इत्र की शीशी भी देनी है और मंदिर में जाके देना है इसके लावा अगर काफी दिन हो गए हैं विवा नहीं हो पा रहा है एज भी निकल लई है तो एक जाप भी कर लीजे ये जाप है इस फटिक के माला ले लीजे और उत्तर दिशा के और मूँ करके या आप अपने पूजा गर में बैठ कर देवी जी के सामने ये मंतर पढ़ना है इस मंतर को आप नोट कर लीजे और ये मंतर है ये दुर्गा सबस्ति का अरगला से लिया हुआ है तो इस मंतर को आप जाप करिए और आप देखेंगे कि आपके मन के इच्छा नुसार मनोरत पूर्ण करने वाली जीवन साथी आपके जीवन में अवश्या आएगी